द्यान के लिए तीन बातों का मन में हमेशा ध्यान रखना ध्यान करते समय ध्यान कोई क्रिया नहीं है ध्यान कुछ धौरना भागना ध्यान कुछ मन में उल्ट पुलट ओहा पूहा चलाना ऐसा कुछ नहीं ध्यान सिर्फ मन का निर्विचार मन का शुन्य हो जाना है और उसके लिए कुछ विधिया है रिशियों ने बनाई है प्रणयम के द्वारा अभी हम ध्यान में जा सकते हैं प्रत्याहर के द्वारा, धारना के द्वारा, ध्यान को करने की अनंत आयाम है, लेकिन ध्यान में तीन बातों का ध्यान हमेशा रखना, ध्यान करते समय, मन में ऐसा प्रारंब में सूचना, कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, मेरे पास सब कुछ है, उस प्रमात्मा का दिया I want nothing. ये पहली बात. और फिर, do nothing, कुछ ना करो. ना शरीर से, ना ही मन से. हम कई काई बार शरीर से कुछ नहीं करते हैं, बिल्कुल शान हो जाते हैं, लेकिन मन से हम उथल उथल जाई रखते हैं, मन से कई तरह के काम हम लेते हैं, तो ध्यान नहीं हो सकता. इसमें दूसरी बात, डूनते को छोड़ करो, ना शरीर से, ना मन से, मन को योँ ही छोड़ दो, जैसे आप एक सड़क के चुराहे पर खड़े हो जाते हो, और लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं, आप बस उनको देखते रहते हो, गुज़रते हो, उनके साथ नहीं चल पड़ते, इसी तरह मन में कोई विचार उठे, तो उस विचार के साथ मत चल पड़, शान्त हो जाओ, आते जाते विचारों को बस यूँ ही देखते रहो, जैसे मैं तो किसी और दुनिया से आया हूं, यह विचार यहां के, दूसरी बात यह है, और फिर तीसरी बात, स्वासों को शा होते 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 होते, आप पाओगे धीरे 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 धीरे, जैसे स्वास आई नहीं रही, जाई नहीं रही, और आप अपने आवस्था सहज भाव में टिक जाओगे, अपने आप में आवस्थित हो जाओगे, यह ध्यान के सुत्र है, झाल झाल